प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने प्रदेश की जनता से अपील की है कि कोरोना से बचाव के लिए सरकार ने जो निर्णय लिया है, उसका जनता को पालन करना चाहिए। उन्होंने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
10 नवंबर तक करीब 1700 की संख्या थी, वो बढ़ करके 3000 के लगभग हो गया है। अर्थात दुगुने से भी ज़्यादा कोरोना बढ़ रहा है और जो आठ बड़े शहर हैं, जोधपुर है, कोटा है, अजमेर है, जयपुर है, इनमें और ज़्यादा गति बढ़ी है। विवाह शादियों का भी मौसम आ गया है, सर्दियां भी आ रही हैं, त्यौहार भी पीछे दीपावली का गया है, तो ऐसे में सब लोग मिलजुल रहे हैं जिससे कोरोना ज़्यादा बढ़ रहा है। और इस कोरोना संक्रमण से लोगों को बचाने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने कल एक बैठक ली थी, सभी मंत्रियों से चर्चा की थी और कुछ कड़े फैसले वापस लेने पड़े हैं। उनमें प्रमुख रूप से जो आठ शहर हैं उनमें तो रात का नाइट का कर्फ्यू भी लगाया है। बाकी पूरे प्रदेश में जो विवाह शादी आदि के लिए सौ से ज़्यादा की संख्या नहीं हो, किसी के दाह संस्कार में जाना हो, मौत हो गई हो तो बीस से ज़्यादा की संख्या नहीं हो, धार्मिक प्रोग्राम, उत्सव, राजनीतिक गतिविधियां ये बिना कोई परमिशन के नहीं हो, और मास्क अगर कोई नहीं लगाता है, क्योंकि मास्क ही वैक्सीन है, तो वो दो सौ रुपये जुर्माना था, तो तकरीबन अड़तीस करोड़ रुपए जुर्माना वसूलने के बाद में भी लोग मान नहीं रहे। उनके स्वास्थ्य के लिए सरकार प्रयास कर रही है कि वो मास्क लगाएं जिससे वो स्वस्थ रहें। लेकिन जनता अब मैं समझता हूं इस बात को भी पहल गई है कि भाई नहीं, हम तो नहीं होंगे कोरोना, लेकिन इसलिए हमें पाँच सौ रुपये उसके जुर्माने का भी राशि बढ़ानी पड़ रही है। मजबूरी में ये लोग बाग हम सब कर रहे हैं। धारा एक सौ चौवालीस भी काफी शहरों में लगाई गई है, हमारे सीकर में भी धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई। इसका सबका उद्देश्य ये की है कि कोरोना से लोगों को बचाने के लिए कम से कम इकट्ठे हों, मास्क लगा के हंड्रेड परसेंट मास्क लगा के रखें और सोशल डिस्टेंसिंग रखें, किसी तरह की भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाएं और भीड़ भाड़ वाले नहीं इकट्ठे करें। और ये कहीं कर्फ्यू लगाने का, धारा एक सौ चौवालीस लगाने का अर्थ एक ही है, एक ही बात संदेश सरकार देना चाहती है कि आपकी सेहत के लिए जरूरी है कि आप इकट्ठे नहीं हों, एक जगह नहीं आए, मास्क लगा के हंड्रेड परसेंट मास्क लगा के रखें और सोशल डिस्टेंसिंग अपनाएं।